राधे क्रिशना मित्रो कैसे हैं आप सब? मुझे उमीद है आप अच्छे होंगे, स्वस्त होंगे एबं मजे में होंगी दोस्तों क्या आपका नाम इंगलिस अलफाविट के जे अक्षर से सुरू होता है? जैसे जोती, जितेंद्र या इसके अलाबा और भी लोग होंगी तो अगर आपका नाम जे अक्षर से सुरू होता है तो आपकी रासी क्या होगी? किस रासी के जातक आप माने जाएंगी? आपके जो रासी के स्वामी है आखिर वो कौन है? और आपके लिए आजीबन जो भाग्यसाली अंक रहेगा, जो लक्की डिजिट है, आखिर वो क्या है? अगर आप यह जानना चाहते हैं, तो वीडियो आपको सुनना चाहिए लेकिन सबसे पहले क्या करना है? आपको वीडियो लाइक कर देना है साथ में चैनल को सबस्क्राइब कर देना है, एबम वीडियो के नीचे में अपना नाम कमेंट कर देना है एबम वीडियो को ध्यान से सुनना है, तो आईए अब वीडियो की सुरुवात करते हैं मित्रों सबसे पहले जानते हैं कि ये नाम के जो भी जातक होते हैं उनका विक्तित्तु कैसा होता है इनका जो शुभाब होता है इनकी जो जीवन सैली होती है आखिर वो कैसी होती है मित्रों जे नाम वाले जो भी जातक होते हैं वो शुभाब से बहुत जयादा शानत होते हैं बहुत जयादा गंभीर होते हैं ये कभी भी अपने जीवन में किसी भी काम को करने में जल्दबाजी नहीं करते हैं अगर किसी भी काम को करना होता है तो उस काम को कड़ेंगे लेक दोस्तों आपको बता दे यह नाम वाले जो भी जातक होते हैं वो हमेशा अपने जीवन में चाहे वो इनका दामपत्ती जीवन हो इनका प्रेम जीवन हो इनका परिवारिक जीवन हो या किसी भी इंसान के शाथ में इनकी दोस्ती हो या फिर इनका सामाजिक जीवन हो ये अपने जीवन के हर छित्र में बहुत जयादा इमानदार होते है ये अपने जीवन में कभी भी किसी भी इंसान के शाथ में कोई भी छल कपट नहीं करते है मित्रो जे नामबाले जो भी जातक होते हैं तो इनके रासी के जो स्वामी होते हैं वो भगवान सनी होते हैं एबं इनके जो आराध्य देवता होते हैं वो सनी देव एबं हनुमान जी होते हैं बजरंग बली होते हैं तो बेडियो के नीचे में बजरंग बली आप अवश्य क दोस्तो आपको बता दी जो भी जातक होते हैं इनके लिए आजीबन जो इनके लिए भागयशाली अंक होता है जो इनके लिए लखी डिजिट होता है वो आठ यानी की एट होता है दोस्तो जे नाम बाले जो भी जातक होते हैं वो शुभाब से बहुत जयादा नरम होते हैं ए आपको बता दे इस नाम के जो भी जातक होते हैं वो पढ़ाई लिखाई में बहुत ज्यादा तेज होते हैं इनका जो माइन्ड होता है वो बहुत ज्यादा सार्प होता है दोस्तों जे नाम वाले जो भी जातक होते हैं वो अपने जीवन के यात्रा में कम्प्यूटर के छेत में बहुत आगे जाते हैं इसके अलाबा इस नाम के जो भी जातक होते हैं वो एक अच्छे एबं पड़िपक को राजनेता भी बन सकते हैं यानी की राजनीती में भी इस नाम के लोग जा सकते हैं क्योंकि इनका जो सुभाव होता है वो बहुत जयादा मिलनसार होता है ये वो स्टार्ट हो जाता है दोस्तों जे नाम बाले जो भी जातक होते हैं तो जे नाम का मतलब ही होता है जो अजय हो जो और पड़ाजय हो जिसको कोई हरा ना सके वो होते हैं जे नाम बाले लोग और अगर आपका सुभाब कुछ इस प्रकार का है जो मैंने अभी जश्ट बता तो आपकी रासी मकर रासी होगी क्योंकि जे नामबाले जो भी जातक होते हैं उनकी रासी मकर रासी होती है एबम आपके रासी के जो स्वामी ग्रह माने जाएंगे वो सनिदेव होंगे एबम आपके आराध्य हनुमान जी और सनिदेव होंगे और आपके लिए पूरे जीबन में जो भागेशाली अंक रहेगा वो आठ यानि की एट रहेगा दोस्तों अगर आपने वीडियो को पूरा सुना है तो वीडियो के नीचे में अपना नाम आप कमेंट अवश्य कर दें एबम साथ में वीडियो लाइक कर दें वाइटी पुरुशत्तम को आप सब्सक्राइब अवश्य कर दें एबम वीडियो हर जगह से यर कर दें तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद जैसियाराम